नमस्कार। इंजीनियरिंग विषयों में रुचि बनाने और विषय समझ को मजबूत बनाने के लिए शुरू किए गए ShreeDevi Classes यूट्यूब चैनल पर आज हमारे विषय पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में एक नई वीडियो में बात करते हैं DC motor के Speed control में tachogenerator के feed back की, और हम जानेंगे कि closed loop control किस तरह से काम करता है और क्या इसमें खूबियां हैं, क्यों कर ये open loop से बेहतर है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। हमने जाना है कि डीसी मोटरें महंगी, नाजुक और बहुत ज्यादा मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट रखने के बावजूद भी इंडस्ट्रियल ड्राइव में बहुत इस्तेमाल होती है, जहां कहीं भी हमें ज्यादा स्टार्टिंग या रनिंग टॉर्क चाहिए, तेज एक्सेलरेशन या डी एक्सेलरेशन चाहिए, बार-बार अगर हमें मोटर को स्टार्ट करना पड़ता है या गति की दिशा बदलनी हो या ब्रेकिंग करनी हो, या फिर जो सबसे खूबसूरत बात है, हमें बहुत लंबी बड़ी परास में स्पीड को एडजस्ट करना पड़ता है, कंट्रोल करना पड़ता है, उन सभी जगहों पर हम डीसी मोटरों का इस्तेमाल करते हैं। हम एक DC motor की स्पीड को दोनों डायरेक्शन में बहुत सरल और सस्ते तरीकों से नियंत्रित कर सकते हैं। अगर हमें एक मोटर को उसकी बेस स्पीड से कम स्पीड पर नियंत्रित करना हो तो हम armature control का इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर बेस स्पीड से अधिक स्पीड पे गति का नियंत्रण करना हो तो हम field control मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो हमारी डीसी मोटरें हैं वो पेपर मिल्स में, रोलिंग मिल्स में, माइन के वाइंडर्स में, लिफ्ट, हॉइस्ट, प्रिंटिंग प्रेसेस में, मशीन टूल के कंट्रोल में, सभी प्रकार की ट्रैक्शन application में, चाहे वो मेन लाइन का रेलवे ट्रैक्शन हो या मेट्रो ट्रैक्शन हो या बैटरी पावर्ड व्हीकल हो, ये एक्सकेवेटर्स और क्रेन्स में भी इस्तेमाल होती है। हमें इन सभी एप्लीकेशंस में एक एक्यूरेट और automatic Speed control की जरूरत है, और उस हेतु हम ये आज की वीडियो में पढ़ेंगे कि tachogenerator से feed back लेके close loop automatic control system किस तरह से मोटर की स्पीड का कंट्रोल करता है। एक DC motor इलेक्ट्रिक सोर्स से डीसी के रूप में जो पावर लेती है उसे यूजफुल मैकेनिकल एनर्जी के तौर पे लोड को बनाकर देती है, और जो हमारा पावर कन्वर्जन का कंट्रोल है वो एक इलेक्ट्रॉनिक converter की मदद से करते हैं, जिसमें कुछ पावर प्रोसेसिंग स्विचेज हो सकते हैं और उनको करंट और उनको कंट्रोल करने वाले मॉड्यूलेटर्स हो सकते हैं। हमारा पावर इलेक्ट्रॉनिक converter है वो हमारी सप्लाई वोल्टेज और करंट को इस तरह से बदल देता है कि हम मोटर की जो कैरेक्टरिस्टिक है उसे अपनी मर्जी से बदल सकते हैं, और आजकल के कंट्रोलेबल पावर सोर्सेज से हम मोटर को रिवर्स कर सकते हैं, ब्रेक लगा सकते हैं और मनचाही वेरिएबल स्पीड पे किसी भी डायरेक्शन में चला सकते हैं। हमारी पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, माइक्रो प्रोसेसर और डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक के एडवांसमेंट ने मॉडर्न पावर इलेक्ट्रॉनिक कन्वर्टर्स को बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट, लाइट वेट, इकोनॉमिक, अफोर्डेबल और बहुत ज्यादा एनर्जी एफिशिएंट, वर्सेटाइल और फ्लेक्सिबल बना दिया है। जो हमारी डीसी मोटरें हैं उनको चलाने के लिए हमारे पास दो तरह के कन्वर्टर्स हैं। अगर मेन सप्लाई एसी है तो वो जो एसी टू डीसी converter है वो दो तरह के हो सकते हैं। एक हम सामान्य डायोड रेक्टिफायर से थ्री फेज या सिंगल फेज एसी को रेक्टिफाई करके और फिल्टर करके यहाँ चॉपर की मदद से डीसी टू डीसी converter करके और DC motor को चला सकते हैं। एक दूसरा तरीका है कि आपकी जो मेन एसी है उसे सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर से रेक्टिफाई करें और जो वेरिएबल डीसी है उससे मोटर को कंट्रोल करें। अगर हमारी सप्लाई फिक्स्ड वोल्टेज की डीसी है तो हम चॉपर जैसे डीसी टू डीसी converter की मदद से वेरिएबल डीसी इस्तेमाल करके मोटरों का कंट्रोल कर सकते हैं। सामान्यतः हम DC motor के power converter में स्विच के बतौर पे एससीआर या thyristor का इस्तेमाल करते हैं। power converter के controller के तौर पे हम बहुत सरल से कुछ डिजिटल आईसीज और ओपेम्स के कॉन्फ़िगरेशन वाले सर्किट्स यूज कर सकते हैं और कुछ इतने जटिल कॉम्प्लेक्स कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं जिसमें application स्पेसिफिक इंटीग्रेटेड सर्किट्स हो सकते हैं और डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर्स का और माइक्रो controller का हम इस्तेमाल करते हैं। जो हमारी मोटरें होती हैं वो सडन ट्रांजिएंट कंडीशंस में सामान्य से तीन गुनी तक की धारा ले सकती हैं और मोटर का जो थर्मल कांस्टेंट होता है वो अच्छा होता है, तो वो ऐसे शॉर्ट टाइम रेटिंग के ट्रांजिएंट्स को सहकर खुद को कोई खतरा नहीं होने देती। लेकिन हमारे ये जो converter होते हैं ये शॉर्ट टाइम रेटिंग होते हैं, तो अगर हम एक DC motor के साथ इलेक्ट्रॉनिक converter का इस्तेमाल कर रहे हैं तो converter के कंपोनेंट्स की सेफ्टी के लिए हमें converter है वो सफिशिएंट ओवर रेटिंग का लेना चाहिए और हमारे सर्किट में करंट को लिमिट करने के प्रॉपर प्रोटेक्शन सिस्टम्स भी होने चाहिए। एक इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल्ड converter का बहुत बड़ा लाभ ब्रेकिंग के दौरान है। हम सामान्यतः मोटरों को सप्लाई से कट ऑफ करके और कॉस्टिंग के प्रोसेस से अपने आप फ्रिक्शनल फोर्सेस से उसे रुकने देते हैं। अगर हमें तेजी से मोटर को रोकना है तो हम ब्रेकिंग का इस्तेमाल करते हैं। आमतौर पे हम मैकेनिकल ब्रेक इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम सारी मोटरों में इलेक्ट्रिक ब्रेकिंग को मैकेनिकल ब्रेकिंग को मजबूत बनाने के लिए एडिशनली यूज कर सकते हैं। इससे हमारे मैकेनिकल ब्रेक्स की लाइफ बढ़ती है, उनकी वियर एंड टीयर कम होती है। और जो सबसे खूबसूरत बात है वो ये है कि हम रीजनरेटिव इलेक्ट्रिक ब्रेकिंग से हमारे प्रोसेस की एनर्जी एफिशिएंसी बढ़ा सकते हैं और कुछ प्रक्रम में जहाँ बार-बार हमें ब्रेकिंग करनी होती है 10 से 20% एनर्जी हम सेव कर सकते हैं। और ऐसी रीजनरेटिव ब्रेकिंग में इलेक्ट्रॉनिक converter मोटर और लोड की जो मैकेनिकल पावर है उसे वापस इलेक्ट्रिक सोर्स को भेज देता है, न कि उन्हें हीट के तौर पे डेसिपेट करने के। हमने समझा कि एक इलेक्ट्रॉनिक power converter की मदद से एक इलेक्ट्रिक मोटर को पावर सोर्स से चलाते समय हम मैकेनिकल लोड को ज्यादा बेहतर तरीके से रिक्वायरमेंट पूरी कर सकते हैं। एक चित्र में दिखाए गए open loop control स्कीम में हम power converter के controller को एक अप्रोप्रिएट कंट्रोल सिग्नल देके और power converter से जो वोल्टेज और करंट मोटर को मिल रहा है उसे नियंत्रित करके लोड की आवश्यकताओं को पूर्ति कर सकते हैं। लेकिन इस तरह के जो open loop control सिस्टम है जिसमें हम एक फिक्स लोड के लिए एक फिक्स कंट्रोल सिग्नल देके एक यहाँ फिक्स वोल्टेज और करंट मोटर को प्रोवाइड कर रहे हैं, वो उन स्थितियों में जब लोड में फ्लक्चुएशन हो या पावर सोर्स की वोल्टेज में फ्लक्चुएशन हो या इंटरनल सिस्टम के कोई कंपोनेंट में वेरिएशंस आए, डिस्टर्बेंसेज आए, तो ठीक से काम नहीं करते, क्योंकि इनमें मोटर और लोड के बीच में जो स्पीड और टॉर्क चल रहा है उसे फीडबैक करने का कोई मैकेनिज्म नहीं है। और यहाँ हम सिर्फ मैनुअल ऑब्जर्वेशन से, मॉनिटरिंग से आउटपुट में जो वेरिएशंस हो रहे हैं उनको देखकर इनपुट कंट्रोल सिग्नल को मैनुअली कंट्रोल करके और प्रोसेस को कंट्रोल करते हैं। हालांकि इस तरह के power converter के इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोलर्स में एक सिस्टम के करंट को मॉनिटर करने का फीडबैक current loop जरूर से होता है, जो हमारी कंट्रोल यूनिट को उस समय बचाने का काम करेगा जिस समय मोटर ओवरलोडेड हो रही है। अगर हमें ज्यादा बेहतर और बिना मैनुअल इंटरफेरेंस के लोड और सप्लाई के वेरिएशन के बावजूद भी प्रिसाइज, एक्यूरेट और रिलायबल अगर स्पीड कंट्रोल करने हैं तो हमें close loop control system use करने चाहिए। जरा समझते हैं कि close loop control system क्या है। एक close loop control स्कीम को यहाँ चित्र में दिखाया गया है। इसमें मोटर के साथ मैकेनिकली एक tachogenerator को कपल कर दिया जाता है और वो मोटर की स्पीड के अनुपात में एक वोल्टेज सिग्नल को हमारे controller को स्पीड के फीडबैक के रूप में प्रोवाइड करता है। इसी तरह से power converter द्वारा मोटर द्वारा लिए जाने वाले करंट का भी पता हम एक डायरेक्ट करंट करंट ट्रांसफार्मर की मदद से कर लेते हैं और ये जो हमारी सीटी करंट मेजर कर रही है उसका भी एक फीडबैक हम कंट्रोल यूनिट को दे देते हैं। इस कंट्रोल यूनिट में कुछ comparator, amplifier और प्रोपोर्शनल और इंटीग्रल कंट्रोलर्स हैं जो power converter को इस तरह से कंट्रोल करेंगे कि हमारी आउटपुट स्पीड और मोटर का करंट हमारी डिजायर्ड सेट रेफरेंस के नजदीक रहे और किसी भी तरह की अगर उनमें एरर है तो power converter करेक्शन करने का काम करेगा। इस तरह के closed loop control से हमारी ड्राइव की परफॉर्मेंस में बहुत इंप्रूवमेंट हो जाता है, उसका डायनामिक response इंप्रूव हो जाता है और कंट्रोल की accuracy और रिलायबिलिटी बढ़ जाती है। हम जो स्पीड का फीडबैक लेते हैं वो एक tachogenerator से लेते हैं और tachogenerator रोटेटिंग स्पीड के कॉरस्पॉन्डिंग एक वोल्टेज सिग्नल बनाकर controller में कंपेयरर से इस तरह के करेक्शंस कर देता है कि स्पीड हमेशा डिजायर्ड स्पीड के आसपास रहती है। हम इस तरह के फीडबैक कंट्रोल सिस्टम और tachogenerator का फीडबैक बहुत सारी इंडस्ट्रियल ड्राइव्स में लेते हैं, जैसे शियर करने की प्रेसेस हैं, रोबोटिक्स एक्शंस हैं और रोबोटिक्स में हम एक अलग से पोजीशन कंट्रोल फीडबैक मैकेनिज्म भी लेते हैं बाहर से, बाद में हम चर्चा भी करेंगे। सभी तरह के हमारे जो ट्रैक्शन सिस्टम्स हैं, बैटरी पावर्ड व्हीकल्स हैं, प्रिंटिंग प्रेस की एप्लीकेशंस हैं या computer numerical control CNC machines हैं, उनमें भी हम इसी तरह के फीडबैक सिस्टम्स का इस्तेमाल करते हैं। लिफ्ट, होइस्ट, इनमें भी tachogenerator के फीडबैक का इस्तेमाल करते हैं। जरा समझते हैं कि tachogenerator किस तरह से कार्य करता है और किस प्रकार के होते हैं। एक AC tachogenerator permanent magnet प्रकार के थ्री फेज एसी जनरेटर है, जिनका आउटपुट एक क्वाजी साइनोसॉइडल वेव है जिसका एम्पलीट्यूड और फ्रीक्वेंसी उस रोटेटिंग मशीन की स्पीड के प्रोपोर्शनल है जिसके साथ हमारा tachogenerator कपल्ड है। डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग यूनिट्स में हम फ्रीक्वेंसी की पल्सेस बना के और फीडबैक के कंट्रोल के लिए यूज करते हैं। आमतौर पे हमारे जो एनालॉग कंट्रोल होते हैं उसमें जो tachogenerator ने जो थ्री फेज एसी वोल्टेज जनरेट की है स्पीड के प्रोपोर्शनल, उसे हम एक थ्री फेज रेक्टिफायर से डीसी वोल्टेज में कन्वर्ट कर लेते हैं, जो कि हमारे tachogenerator के साथ ही संलग्न होता है। जो पोलैरिटी डीसी वोल्टेज की इस, इस तरह से हमें प्राप्त होती है वो डायरेक्शन से इंडिपेंडेंट होती है, इसलिए AC tachogenerator वाली फीडबैक एप्लीकेशंस हम केवल उन ड्राइव में इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें डायरेक्शन ऑफ रोटेशन केवल एक होती हो। इसे रिवर्सिबल रोटेशन वाली एप्लीकेशंस में प्रयोग नहीं कर पाएंगे। हमारे एसी जनरेटर हैं वो ऑलमोस्ट मेंटेनेंस फ्री हैं, क्योंकि उसमें किसी भी तरह के ब्रश कम्यूटेटर कॉन्टैक्ट्स नहीं है जैसे कि DC tachogenerator में है। ये ज्यादा रग्ड और इकोनॉमिक है, ये कम कीमत में मॉडरेट परफॉर्मेंस देते हैं और यूनिडायरेक्शनल एप्लीकेशंस में स्पीड के फीडबैक के लिए हम सभी ड्राइव्स में इनका इस्तेमाल करते हैं। एक DC tachogenerator एक कमर्शियल डीसी जनरेटर जैसा है। इसमें हम एक अच्छी क्वालिटी के परमानेंट मैग्नेट से एक स्टडी मैग्नेटिक फील्ड आर्मेचर के चारों तरफ बना लेते हैं और जब हम tachogenerator को ड्राइव के साथ मैकेनिकली कपल्ड कर देते हैं तो आर्मेचर के रोटेशन से कम्यूटेटर के सिरों पर रखी हुई ब्रशेस से एक ऐसी वोल्टेज प्राप्त होती है जो हमारी रोटेटिंग स्पीड के प्रोपोर्शनल है। ब्रश पे जो वोल्टेज की पोलैरिटी आती है वो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन रिवर्स होने पे रिवर्ट हो जाएगी। तो हमारे ऐसे जो DC tachogenerator हैं वो उस सारी ड्राइव्स में भी अप्लाई हो सकते हैं जो दोनों डायरेक्शन में स्पीड का कंट्रोल करना चाहती हूं। जो DC tachogenerator से हमें ब्रशेस के ऊपर वोल्टेज प्राप्ति है वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव है और बिना किसी दूसरे amplifier के हम सीधे फीडबैक में इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉमर्शियली जो tachogenerator बाजार में उपलब्ध है वो प्रति 1000 आरपीएम के रोटेशन पे 20 से 120 वोल्ट के बीच में कोई वोल्टेज यहां जनरेट करके हमें दे सकते हैं। AC tachogenerator की तुलना में DC tachogenerator थोड़े महंगे हैं और इनमें ये जो ब्रश और कम्यूटेटर के बीच का जो कॉन्टैक्ट है वो मेंटेनेंस भी मांगता है। दोनों एसी और DC tachogenerator रिलेटिवली काफी मजबूत हैं, वो लोड के वाइब्रेशन और शॉक को हैंडल कर सकते हैं और बड़ी ऑपरेटिंग टेम्परेचर रेंज में भी काम कर सकते हैं। और हमारी इंडस्ट्रियल डीसी ड्राइव्स में सबसे कॉमन स्पीड के फीडबैक के तौर पे हम tachogenerator का इस्तेमाल करते हैं। और जो खूबसूरत बात है वो ये है कि हमें सिर्फ दो ये तार चाहिएंगे फीडबैक के कनेक्शन करने के लिए, तो हम अगर स्पीड की पोजीशन से हमारा controller दूर भी है तो भी इन तारों की मदद से हम कंट्रोल की एक्टिविटी कर सकते हैं। एक DC motor के लिए close loop speed control scheme यहाँ चित्र में दिखाई गई है। हम स्पीड का फीडबैक एक tachogenerator से ले रहे हैं और वो field control के लिए जैसा कि हमने शान हाईलाइट में दिखाया हुआ है, या armature control का जैसे कि हमने मैजेंटा फ्रेम में दिखाया हुआ है, हम प्रयोग कर सकते हैं। परफॉर्मेंस में सुधार करने, मोटर को शॉक और वाइब्रेशन से बचाने के लिए और converter और मोटर की सेफ्टी के लिए हमने एक inner current feedback loop भी लिया हुआ है, जिसमें एक direct current CT current transformer armature के द्वारा लिए गए करंट को फीडबैक कर रहा है। चाहे tachogenerator से स्पीड का फीडबैक हो या करंट ट्रांसफार्मर से करंट का फीडबैक हो, ये फीडबैक एक comparator को दिया जा रहा है और comparator जो error signal दे रहा है वो एक proportional integral controller द्वारा हमारी कंट्रोल स्कीम को कंट्रोल करता है, ताकि हमारी मोटर है वो डिजायर्ड सेट पॉइंट स्पीड और करंट लिमिट्स में काम कर सके। उदाहरण के तौर पे हम armature control स्कीम का इस्तेमाल कर रहे हैं और मोटर की जो स्पीड है वो हमारी सेट रेफरेंस स्पीड से कम है, तो जो tachogenerator का feedback signal आएगा वो reference signal से कम होगा। तो यहाँ जो हमारी स्पीड error signal होगी वो एम्पलीफाई होकर और इस proportional integral controller से यहाँ एक दूसरे comparator में आएगी और यहाँ जो हमारा सिग्नल आ रहा है वो आर्मेचर के करंट सिग्नल से कंपेयर किया जाएगा। अगर आर्मेचर हमारी लिमिटिंग करंट पे या ज्यादा करंट की कंडीशंस पे है तो यहाँ इन दोनों का डिफरेंस कम हो जाएगा और वो डिफरेंस एम्पलीफाई होकर एक phase shift controller या PWM duty cycle controller को जाएगा। और अगर हमारा ये कंट्रोल रेक्टिफायर है तो delay angle कम होगा और अगर ये चॉपर है तो duty cycle इंक्रीज होगी और उससे power converter हमारी मोटर को ज्यादा वोल्टेज देगा और मोटर की स्पीड तब तक बढ़ेगी जब तक कि वो सेट पॉइंट स्पीड के बराबर ना हो जाए। और जब वो सेट पॉइंट स्पीड के बराबर हो जाएगी तो tachogenerator का फीडबैक और reference signal बराबर होगा, तो जीरो error signal सिस्टम में कोई करेक्शन नहीं करेगी और सिस्टम सेट पॉइंट स्पीड पे लगातार चलता रहेगा। एक close loop speed control scheme जिसमें tachogenerator से हम स्पीड का फीडबैक ले रहे हैं और tachogenerator मोटर से मैकेनिकली कपल्ड है, वो हम armature control स्कीम में जैसा कि ग्रीन हाईलाइट में दिखाया हुआ है, बेस स्पीड से कम स्पीड पे चलाने और नियंत्रण के लिए हम मोटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसा मैजेंटा फ्रेम में दिखाया हुआ है उसी feedback signal को हम field control मेथड से बेस स्पीड से ज्यादा स्पीड पे मोटर को चलाने और नियंत्रण करने में इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे हमारा armature control हो चाहे field control हो, हमारा जो feedback signal है वो एक reference signal से कंपेयर होगा और जो error signal है वो एम्पलीफाई होकर एक proportional integral controller को दिया जाएगा। हमारा पीआई controller एक ऐसा सिग्नल जनरेट करेगा जो थायरिस्टराइज power converter के लिए ट्रिगरिंग कंट्रोल करेगा। हम एक फेज शिफ्टिंग सर्किट से फायरिंग सर्किट द्वारा delay angle को कंट्रोल करेंगे और वो जो delay angle के अनुसार जब power converter अपनी वोल्टेज मोटर के आर्मेचर को देगा या मोटर की field winding को देगा तो मोटर की speed desired set point scheme के अनुसार कंट्रोल हो जाएगी। अगर हम मोटर के power converter का पावर सोर्स एसी के बजाय डीसी रखते हैं तो हमें यहाँ power converter चॉपर इस्तेमाल करना होगा और हमारा पीआई controller एक PWM duty cycle control signal activate करेगा और उससे हमारा ये जो चॉपर सर्किट है वो converter में duty cycle control करेगा और उससे हमारी मोटर की speed desired set point scheme के बराबर हो जाएगी। मान लेते हैं कि हम एक armature control स्कीम में इस कंट्रोल स्कीम को इस्तेमाल कर रहे हैं और हमें हमारी मोटर को 1400 आरपीएम पे चलाना था और मोटर की एक्चुअल स्पीड कम है, तो ऐसी स्थिति में जो tachogenerator का feedback signal आएगा वो 1400 आरपीएम के अनुसार सेट reference signal से कम होगा, तो यहाँ एक पॉजिटिव एरर आएगी। वो एरर amplifier एम्पलीफाई करके एक proportional integral controller को देगा और वो controller एक phase shift controller से डिले फायरिंग एंगल को घटा देगा। इससे हमारा जो power converter है वो आर्मेचर को ज्यादा वोल्टेज देगा और मोटर की स्पीड ज्यादा वोल्टेज से प्राप्त ज्यादा करंट से बढ़कर और डिजायर्ड स्पीड हो जाएगी। और जैसे ही वो डिजायर्ड स्पीड होगी, tachogenerator के आरपीएम बढ़ने से जो feedback signal है वो reference signal के बराबर आने पर error signal जीरो हो जाएगा और controller अपनी एक्टिविटी चेंज करना बंद कर देगा। एक दूसरी कल्पना करते हैं कि हमारी रेफरेंस स्पीड तो 1400 आरपीएम है और मोटर की आरपीएम 1400 से ज्यादा है, तो ऐसी स्थिति में हमारा जो tachogenerator का feedback signal है वो ज्यादा होगा, तो जो हमारी स्पीड error signal है वो अब नेगेटिव होगा। नेगेटिव सिग्नल एम्पलीफाई होकर पीआई controller को इस तरह से आउटपुट देगा कि वो phase shift controller से delay angle को ज्यादा करवा देगा। उससे हमारा फायरिंग सर्किट power converter की वोल्टेज को घटवा कर आर्मेचर को देगा और मोटर की स्पीड जो ज्यादा है डिजायर्ड से वो वापस सेट पॉइंट स्पीड 1400 आरपीएम पे आ जाएगी। अगर हमारा पावर सोर्स एसी के बजाय डीसी है और power converter चॉपर है तो हम यहाँ phase shift controller की बजाय जो delay angle को बदलता है एक PWM pulse width modulator duty cycle control use करेंगे, जो हमारी स्विचिंग के ऑन और ऑफ टाइम को कंट्रोल करके duty cycle control करके और हमारी मोटर की वोल्टेज को कंट्रोल करेगा। पर आप देख रहे हैं कि चाहे किसी भी तरह की स्पीड वेरिएशंस हो, हमारी आर्मेचर के वोल्टेज को हम कंट्रोल करके और हमेशा स्पीड को डिजायर्ड सेट पॉइंट स्पीड पर ला सकते हैं, चाहे हमारे लोड में वेरिएशन हो और चाहे सप्लाई पावर सोर्स में कोई वेरिएशन हो या इंटरनल सिस्टम में कोई वेरिएशन हो। ये सब कुछ काम बहुत फास्ट, एक्यूरेटली, रिलायबली tachogenerator के फीडबैक से क्लोज लूप स्कीम में हो जाएगा। हमने जाना कि controller की मदद से power converter में ट्रिगरिंग delay angle के कंट्रोल या duty cycle के कंट्रोल से हम आर्मेचर की वोल्टेज या फील्ड की वोल्टेज को रिक्वायरमेंट के हिसाब से बदल सकते हैं। और ऐसी स्थिति में अगर हमें मोटर की स्पीड बढ़ानी है तो मोटर अपना टॉर्क लोड टॉर्क से ज्यादा बनाकर एक्सेलरेट करेगी, और अगर स्पीड घटानी है तो अप्लाइड वोल्टेज में हुए चेंजेस से मोटर अपना टॉर्क घटाएगी और स्पीड कम हो जाएगी। जब मोटर का टॉर्क और लोड का टॉर्क मैच हो जाएगा तो हमारी मोटर की स्पीड कांस्टेंट हो जाएगी और उस समय हमारा controller अपनी फिक्स सेटिंग के साथ बिना किसी परिवर्तन के मोटर को उसी सेट डिजायर्ड कंट्रोल स्कीम पर लगातार चलाता रहेगा। लोड टॉर्क और मोटर के टॉर्क में मैचिंग के दौरान कुछ ट्रांजिएंट कंडीशंस में ऑसिलेशंस पैदा हो सकते हैं और अगर हमारा ये controller फीडबैक के प्रोपोर्शनल सिग्नल बनाता तो वो ऑसिलेशंस ट्रबल्स क्रिएट करते। तो हम यहाँ जो controller है वो प्रोपोर्शनल controller की बजाय proportional integral controller यूज करते हैं और जो पीआई controller है वो इस तरह के चेंजेस को स्मूथ कर देता है और सडन ऑसिलेशंस और शॉक से हमारे ड्राइव्स को बचाता है। हमने जाना कि एक close loop speed control scheme में अगर लोड में वेरिएशन होती है या सप्लाई में कोई चेंजेस होता है और स्पीड रेफरेंस स्पीड से या डिजायर्ड सेट स्पीड से डेविएट होती है तो जो error signal है वो मोटर के आर्मेचर पे वोल्टेज को बढ़ाकर और स्पीड को कंट्रोल करना चाहता है। ऐसी स्थिति में जो मोटर के बैक ईएमएफ और सोर्स वोल्टेज में जो डिफरेंस है वो छोटे से आर्मेचर रेजिस्टेंस में ट्रांजिएंट कंडीशंस में बहुत ज्यादा आर्मेचर करंट की इंक्रीज कर सकता है और वो बहुत तेजी से अचानक ड्रास्टिकली ज्यादा होने से हमारे power converter के शॉर्ट टाइम रेटिंग डिवाइसेस को डैमेज कर सकती है। तो इस तरह के नुकसानों से बचने के लिए और आर्मेचर करंट स्लोली इंक्रीज हो इसके लिए हम एक इंटरनल current feedback loop भी बनाते हैं जिसमें एक डायरेक्ट करंट करंट ट्रांसफार्मर की मदद से हम आर्मेचर के करंट को मॉनिटर करके और यहाँ जो स्पीड का error signal आया है उससे कंपेयर करवाते हैं। अगर हमारे आर्मेचर का करंट पहले से ज्यादा है तो ये डिफरेंस कम हो जाएगा, तो ये करंट को इंक्रीज नहीं करेगा और ऐसी स्थिति में हम हमारी मोटर और converter को sudden excessive damaging inrush of current से बचा लेते हैं और हमारा जो एक्सेलरेशन मोटर का होता है वो भी स्मूथ होता है। इन सारी एप्लीकेशंस में जो हम controller यूज करते हैं वो प्लेन प्रोपोर्शनल controller की बजाय हम proportional integral controller यूज करते हैं। ऐसे पीआई controller हैं, इनमें स्टडी स्टेट एरर कम आती है और इनका जो response है वो ज्यादा स्मूथ है कंपेयर टू प्रोपोर्शनल कन्वर्ट कंट्रोलर्स। हमने देखा कि tachogenerator से स्पीड का फीडबैक लेकर हम अगर क्लोज लूप स्पीड कंट्रोल करते हैं तो वो आसानी से स्पीड को कंट्रोल कर देता है और उसमें बहुत सारे advantages हैं, जरा उन्हें एडवांटेज को समझ लेते हैं। इस तरह के जो हमारे close loop speed control method है इनकी accuracy ज्यादा है, स्पीड का कंट्रोल ज्यादा फाइन कर सकते हैं, चाहे हमारी लोड टॉर्क में कोई वेरिएशन हो या सप्लाई वोल्टेज में कोई वेरिएशन हो, हमारी जो स्पीड कंट्रोल है वो ज्यादा एक्यूरेट और तेज डायनामिक response से हो जाएगी। इससे हमारी ड्राइव की परफॉर्मेंस सुधर जाएगी। हम हमारी मोटर को लगातार कांस्टेंट टॉर्क पे या कांस्टेंट स्पीड पे चला सकते हैं। हमारा जो ऑपरेशन है वो लगातार अपनी सेट पॉइंट पे स्टेबलाइज रहेगा और उसमें ज्यादा डेविएशंस नहीं आएंगे। हमारे close loop control schemes में इनहेरेंट सर्किट के प्रोटेक्शंस इनकॉर्पोरेटेड है, तो हमारे controller और मोटर की सेफ्टी भी इंश्योर्ड रहती है। हम इस तरह के फीडबैक कंट्रोल सिस्टम से मोटर की स्मूथ रैपिड स्टार्टिंग कर सकते हैं, रिवर्सिंग कर सकते हैं। तो हमारे close loop control सिस्टम में मैनुअल मॉनिटरिंग की जरूरत नहीं है और ये जो फीडबैक सिस्टम्स हैं, कंपेरेटर्स हैं या हमारे कंट्रोलर्स हैं, वो बहुत ज़्यादा महंगे नहीं है, तकनीक ने उन्हें बहुत इकोनॉमिक और रिलायबल बना दिया है। तो सारे आधुनिक मोटर ड्राइव्स में हम इसी तरह के close loop tachogenerator speed control systems इस्तेमाल करते हैं। आज की इस वीडियो से आपको tachogenerator Speed Control अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। हमारी तीन दूसरी वीडियो में हमने DC motor के Speed Control को बहुत बेहतर तरीके से समझाया हुआ है। सभी वीडियो को देखने के बाद आपकी विषय समझ भी सुधरेगी और परीक्षाओं में भी अच्छे अंक पाने में आपको मदद मिलेगी। आप अच्छा पढ़ें, तरक्की करें। Have nice time, happy learning.